आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ हलो गाईज, हलो अव्रिवान So question given है Complete the following reactions and write main product NaOH है और Iodine दिया हुआ है ठीक है तो CH3COR का मतलब ये है कोई Ketone and ये है कोई Base and ये है आपका Halogen ठीक है जब आपको दिखे substrate में की कोई Ketone है बेस के साथ में कोई Halogen दिया हुआ है तो इसका मतलब वो कौन से reaction होगा वो Haloform Haloform reaction हो गया तो इसको अगर Iodine है तो हम इसको बोलेंगे Idoform क्या बोलेंगे Idoform ठीक है Idoform reaction इसके लिए क्या होता है सबसे पहले Methyl Ketone की ज़रुत होती है Reactant में Reactant में हमारे पास क्या होना चाहिए Methyl Ketone होना चाहिए and Reagent में हमारे पास Reagent में हमारे पास होना चाहिए I2 या फिर कोई भी हेलोजन उसके बाद NaOH ठीक है तो ये basically Oxidizing agent की रूप में Act करेगा और इसका जो reaction होगा वो होगा CH3 COR PLUS NaOH PLUS I2 Will Give क्या देगा ये देगा CHI3 PLUS R-C-O-O N-A ठीक है N-A पर positive जाज आएगा and आपका बनेगा N-A-I PLUS water ठीक है तो ये आपके final product सोजाएंगे इस reaction के लिए Classics चिट्वल से लेके Need IIT जेही Means और Advance के लेवल तक 10 मिलियन से जादा students का भरोसा आज ये डाउनलोड करे डाउटनेटा ये वाच्साप कीजिए अपने डाउट्स 8444 उपर